नमस्कार मित्रों, आज का हमारा विषय है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, जिसे हम अंग्रेजी में एरियाज रिलेटेड टू circles भी कहते हैं। इस विषय में कोई भी सवाल करने से पहले हमें कुछ मुख्य बिंदुओं का पुनर्स्मरण करना होगा। हम सब ये जानते हैं कि किसी त्रिज्या आर वाले वृत्त में उसकी परिधि टू पाई आर तथा उसका क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। हम सब यह भी जानते हैं कि उस वृत्त में किसी भी त्रिज्यखंड के संगत चाप की लंबाई theta divide by three sixty into two pi r होती है। यहाँ पर वो संगत चाप ए पी बी से दर्शाया गया है। इसी त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल theta divide by three sixty into pi r square होगा। अगर आप इस चित्र को गौर से देखें तो आपको दिखेगा कि ये जो वृत्ताखंड ए बी पी है, ये इसका क्षेत्रफल हम ज्ञात कर सकते हैं। इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हमें अपने त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल यानी ओ ए पी बी इसमें से सांगत त्रिभुज का क्षेत्रफल घटाना होगा। हमारा सांगत त्रिभुज है ओ ए बी। अब जब हम वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल के मुख्य बिंदुओं का पुनर्स्मरण कर चुके हैं, चलिए हमने जो पढ़ा है उसे इस उदाहरण के द्वारा अभ्यास में लाते हैं। दी गई आकृति में हमें एक वर्ग दिया गया है ए बी सी डी, जिसकी हर भुजा 10 सेंटीमीटर लंबी है। हमें बोला गया है कि हमें ये छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। मैं आपको कुछ समय दूंगा कि आप वीडियो पॉज करके इस उदाहरण को हल करने का प्रयास कीजिए। मैं आशा करता हूं कि अब तक आप वो प्रश्न को हल करने का प्रयास कर चुके होंगे। चलिए इसका हल देखते हैं। इसे हल करने के लिए हम ये चित्र को चार हिस्सों में बांट देंगे, क्षेत्र एक, दो, तीन और चार। अब अगर आप देखें तो ए बी सी डी के क्षेत्रफल में से अगर हम ये चार हिस्सों का क्षेत्रफल घटा दें तो हमें अपना छायांकित क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो चलिए ये चार हिस्सों का क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। अगर बीच वाले बिंदु को मैं O नाम दे दूं तो देखिए बी ओ सी तथा ए ओ डी दोनों ही एक अर्धवृत्त है। इससे हमें ये पता चलता है कि क्षेत्र एक तथा क्षेत्र तीन का क्षेत्रफल ए बी सी डी के क्षेत्रफल में से इन दोनों अर्धवृत्त के क्षेत्रफल को घटाने से मिल जाएगा। तो चलिए वही करते हैं। ए बी सी डी का क्षेत्रफल होगा दस इंटू दस उसमें से हम इन दोनों अर्धवृत्तियों का क्षेत्रफल घटा रहे हैं, यानी two times half pi r square. R यानी इनकी त्रिज्या यहाँ पाँच सेंटीमीटर है। अब इसमें पाई की वैल्यू 3.14 डाल के हम ये ज्ञात कर लेंगे कि क्षेत्र एक तथा क्षेत्र तीन का क्षेत्रफल मिलाकर 21.5 सेंटीमीटर स्क्वायर है। क्योंकि यह एक वर्ग था तो स्पष्ट है कि इसी प्रकार क्षेत्र दो और क्षेत्र चार का क्षेत्रफल भी मिलाकर 21.5 सेंटीमीटर स्क्वायर ही आएगा। अब हम अपने ABCD के क्षेत्रफल में से इन चारों का क्षेत्रफल घटाकर अपने छाया के डिज़ाइन का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। तो चलिए वही करते हैं। आपने ABCD का क्षेत्रफल निकाला 10 इंटू दस सौ सेंटीमीटर स्क्वायर तथा हमने देखा था कि क्षेत्र एक और क्षेत्र तीन का क्षेत्रफल निकला था मिलाकर 21.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। जिस प्रकार क्षेत्र दो और क्षेत्र चार का क्षेत्रफल निकला था मिलाकर 21.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हम इन दोनों को ही अपने 100 सेंटीमीटर स्क्वायर के क्षेत्रफल में से घटा देंगे। तो इस तरह अपने छायांकित डिज़ाइन का क्षेत्रफल आ जाएगा 57 सेंटीमीटर स्क्वायर। पर क्या इस सवाल को करने का कोई और तरीका भी था? चलिए देखते हैं। अगर मैं हमारे बीच के बिंदु को O नाम दे दूँ तो आप देखेंगे कि हमारा ये जो ABCD है, इसमें चार अर्धवर्ग बने हैं, जिनका नाम है BOC, BOA, AOD तथा DOC। ये चार अर्धवृत्त कुछ खास है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इन चारों अर्धवृत्तों का क्षेत्रफल अगर आप जोड़ दें तो उनमें अपना छायाकृत डिज़ाइन का क्षेत्रफल ओवरलैप करता है। ये ओवरलैप करने का मतलब क्या हुआ? चलिए देखते हैं। कहने का मतलब यह है कि अगर इन चारों अर्धवृत्तों का क्षेत्रफल आप जोड़ दें और उसमें से हमारे ए बी सी डी वर्ग का क्षेत्रफल घटा दें तो आपको हमारा छाया के डिज़ाइन का क्षेत्रफल मिल जाएगा। ओवरलैप से यही मतलब है। आप इसको खुद कर कर देख सकते हैं कि इसका उत्तर 57 ही आता है या नहीं। यह मैं आपको अभ्यास के तौर पर छोड़ता हूँ। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। उम्मीद है आज आपने कुछ नया सीखा होगा।